किडनी में खराबी कब आती है, क्या आप जानते हैं? किडनी में खराबी तब आती है जब आपके शरीर में creatinine बहुत अधिक मात्रा में बढ़ जाता है और creatinine तब बढ़ता है जब आप अपनी डाइट में ऐसी चीज़ों का अधिक मात्रा में सेवन करते हैं जिसको digest करना आपके शरीर के लिए थोड़ा सा मुश्किल होता है। किडनी की बीमारी और उसके इलाज में सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है डाइट। मरीज जैसा आहार लेते हैं उनका स्वास्थ्य वैसा ही होता है, इसलिए किडनी के मरीजों को उनके डाइट में ऐसी चीज़ों का सेवन करने की सलाह दी जाती है जिसका सेवन उनके शरीर में creatinine के स्तर को न बढ़ाए, क्योंकि किडनी मरीजों के शरीर में creatinine का स्तर बढ़ना उनके लिए जानलेवा भी हो सकता है। इसलिए आज हम आपको अपने channel kidney treatment without dialysis के माध्यम से बताएंगे कि किडनी के मरीज अपनी डाइट में क्या लें जिससे उनके शरीर में creatinine न बढ़े। Creatinine एक प्रकार का वेस्ट प्रोडक्ट होता है जो आपके शरीर में आपके द्वारा लिए गए अनावश्यक आहार के कारण बनता है। Creatinine जब आपके यूरिन के माध्यम से शरीर से बाहर निकलता है तो आपकी किडनी स्वस्थ रहती है, लेकिन जब creatinine की मात्रा ब्लड में अधिक होती है तो इससे आपकी किडनी में खराबी आ जाती है। चलिए जानते हैं creatinine को कम करने के लिए कौन से उपायों को आप अपने जीवन में शामिल कर सकते हैं। Creatinine को कम करने के लिए ज़रूरी है कि आप अपने आहार में बदलाव करें ताकि इससे आपकी किडनी पर कोई बुरा असर ना पड़े। चलिए शुरुआत करते हैं सब्जियों से और जानते हैं कि कौन सी सब्जी का सेवन आपके creatinine के स्तर को कम करने में मदद करता है। किडनी के मरीजों को creatinine लेवल कम करने के लिए हमेशा उन्हें ऐसे आहार दिए जाते हैं जिसमें अधिक मात्रा में protein और कैल्शियम न पाया जाता हो, क्योंकि ऐसे आहार न सिर्फ creatinine के स्तर को बढ़ाते हैं बल्कि ये समय पर digest भी नहीं होते और इससे आपकी किडनी पर प्रभाव पड़ता है। आप अपने रोजाना के आहार में घिया, tinda, parwal, हरा कद्दू इन चीज़ों को शामिल कर सकते हैं। इसके साथ ही आप प्याज, पत्ता गोभी, करेला, शिमला मिर्च और गाजर को अपने आहार में शामिल कर सकते हैं, लेकिन सात दिन में सिर्फ एक बार। और ध्यान रहे कि सभी सब्जियों का प्रयोग उबाल कर ही करना है। ये सभी सब्जियां शरीर में creatinine को बढ़ने से रोकती हैं और आपकी किडनी को स्वस्थ रखती हैं। जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया है कि किडनी के मरीजों को दिया जाने वाला आहार उनकी रिपोर्ट्स पर निर्भर करता है, इसलिए ऐसा ज़रूरी नहीं कि सभी किडनी के मरीज इन सब्जियों को खा सकते हैं। इसके लिए ज़रूरी है कि आप अपने आहार में केवल उन्हीं चीज़ों को शामिल करें जिसका सेवन डॉक्टर और डाइटिशियन आपको अलाउ करें। अब बढ़ते हैं अगले आहार की तरफ और बात करते हैं ऐसे फलों के बारे में जो आपके शरीर में creatinine के स्तर को बढ़ने नहीं देते और आपकी किडनी स्वस्थ रहती है। आप फलों में सेब, अमरूद, पपीता और नाशपाती को शामिल कर सकते हैं। इनका सेवन आपको स्वस्थ रखता है, साथ ही आपके creatinine के स्तर को कम करने में मदद करता है।
इसके साथ ही अनाज में किडनी के मरीज गेहूं के आटे की रोटी, धुली मूंग दाल, अरहर दाल और चावल का सेवन कर सकते हैं। लेकिन इस बात का ध्यान रहे कि चावल का सेवन उबाल कर ही करना है और वो भी सात दिन में केवल एक बार। और जिनकी किडनी डायबिटीज़ की वजह से खराब हुई है उन्हें चावल का सेवन बिना डॉक्टर की सलाह के नहीं करना है। तो ये है कुछ डाइट जिनका सेवन आपके शरीर में creatinine के स्तर को कम करने में मदद करता है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आप किडनी की किसी भी समस्या से परेशान हैं तो इसके लिए आप karma ayurveda से संपर्क कर सकते हैं। karma ayurveda उपचार केंद्र में आपको किडनी से जुड़ी सभी प्रकार की समस्याओं का समाधान मिलता है। karma ayurveda में कुशल डाइटिशियन मौजूद हैं जो किडनी के मरीजों को कौन सी डाइट लेनी सही है और कौन सी नहीं, इस बात का ध्यान रखते हुए मरीज को सही आहार की जानकारी देते हैं। अगर आप Dialysis और किडनी ट्रांसप्लांट जैसी समस्या से दूर रहना चाहते हैं तो इसके लिए आप karma ayurveda उपचार केंद्र में संपर्क कर सकते हैं। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, सभी के साथ शेयर कीजिए। ऐसे और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही आप अपने विचार और सुझाव हमें कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।